अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त मलाईदार शाही ब्रेड की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो यहाँ मैं आपके लिए बहुत ही बेहतरीन, ऑथेंटिक और ज़बरदस्त किस्म की रेसिपी लेकर आती हूँ, जिनको आप अपने घर पर बना सकते हैं। इससे आपका टाइम और आपके पैसे वेस्ट नहीं जाएंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही कमाल का डिजर्ट। तरह से मैंने ये शाही ब्रेड बनाए हैं, रेस्टोरेंट में भी इसी तरह से बनाए जाते हैं। तो shahi tukda आपने बहुत बार खाया होगा, ये जो रेसिपी है उससे थोड़ी हटके है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। शाही ब्रेड बनाने के लिए दो पैकेट मैंने ब्रेड के ले लिए हैं, थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ। तो यहाँ देखिए मैंने डेढ़ लीटर दूध ले लिया है। सबसे पहले मैं दूध को बॉईल करने के लिए रख दूंगी। दूध जब तक हमारा बॉईल हो रहा है, दूसरी साइड मैंने ये आधा कप ठंडा दूध ले लिया है, बॉईल किया हुआ दूध है। अब इसमें हम सबसे पहले मिलाएंगे कस्टर्ड पाउडर। तो ये बड़ी स्पून हमने ली है, तो इसमें मैं ढाई टेबल स्पून भर के मैं कस्टर्ड पाउडर ऐड कर रही हूँ और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद देखिए दूध में अच्छे से बॉईल आ गया है। अब इसमें मैं ऐड करूँगी ये चार हरी इलायची। हरी इलायची से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है और साथ ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ शुगर। तो यहाँ मैंने एक कप शुगर लिया है और वेट के हिसाब से तकरीबन 100 ग्राम शुगर है। तो हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए यहाँ मैंने फ्लेम को हल्का कर दिया है, हल्की आंच पर ये अच्छे से बॉईल हो रहा है। से पाँच रेशे मैंने ये इसमें केसर के भी डाल दिए हैं। तो इससे क्या होगा, एकदम बहुत अच्छा सा पीला पीला सा कलर आ जाएगा। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। इसकी जगह आप, अ, टू से थ्री पिंच हल्दी भी डाल सकते हैं, उससे बहुत ही अच्छा पीला पीला सा कलर आ जाता है। तो ये देखिए अब इसके बाद मैं इसमें कस्टर्ड पाउडर ऐड कर रही हूँ जो मैंने मिला कर रखा था। तो थोड़ा थोड़ा मैं कस्टर्ड इसमें ऐड करूँगी और इस साथ ही इसको स्पून से चलाती रहूँगी। तो ये देखिए सारा कस्टर्ड हमने मिला लिया है। अब इसको दो से तीन मिनट इसी तरह से पकने देना है। तो हल्की आंच पर मैंने इसको इस तरह से पकने के लिए छोड़ दिया है। तो ये देखिए दूध हमारा बिल्कुल इस तरह से गाढ़ा गाढ़ा होना चाहिए। तो इसमें आप दूध को और भी ज़्यादा गाढ़ा करने के लिए ताज़ी मलाई भी ऐड कर सकते हैं। दूध हो चुका है हमारा गाढ़ा। अब इसको हम रख देंगे साइड में। इस dessert को बनाने के लिए हमने ब्रेड ले लिया है। ब्रेड हमारा ताज़ा होने चाहिए, फ्रेश होने चाहिए। पुराने ब्रेड का ये dessert नहीं बना है, उससे क्या होगा, ये ज़्यादा अच्छा बन के तैयार नहीं होगा। तो देखिए अब मैंने ले लिया है एक पैन। पैन में हम हल्का सा देसी घी लगाएंगे। तो यहाँ आप मस्टर्ड ऑयल भी लगा सकते हैं, लेकिन देसी घी से ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। घी में इसको नहीं सेकना है, बल्कि हल्का हल्का घी लगाकर इसको दोनों साइड से अच्छे से सेकना है। तो देखिए इस तरह से ये जब अच्छे से सेक जाएगा तो हम ब्रेड ये दूध में डाल देंगे, इस तरह से भगोने में डाल देंगे और एक से दो मिनट इस तरह से इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। और फिर इस तरह से हम इसको उठाकर स्पून से जिस भी प्लेट या ट्रे में आप रख रहे हो उसमें ऐड कर देंगे। तो मैं आगे भी और बताऊंगी। फिर से मैंने एक ब्रेड ले लिया है। ब्रेड पे मैंने हल्का हल्का सा दोनों साइड देसी घी लगा लिया है। बहुत हल्का सा घी लगाना है, ज़्यादा घी लगाने से क्या होगा, जब आप खाएंगे तो ये खाने में ज़्यादा अच्छे नहीं लगते, एकदम एकदम ऑयल की आने लगती है, ये मुंह में घी घी सा हो जाता है इस तरह से। तो इसी वजह से मैंने ये हल्के हल्का घी में ये इनको मैं सेक रही हूँ।
और इस तरह से देखिए मैं ये जो मैंने गाढ़ा दूध बनाकर तैयार किया है, उसमें मैं डिप कर रही हूँ और अच्छे से ये जब फूल जाएगा, इस तरह से स्पून से उठाकर मैं इसको ट्रे में लगा दूँगी। चाहे तो एक साथ दो दो ब्रेड भी सेक सकते हैं, लेकिन हल्की आंच पर इनको सेकिएगा, ज़्यादा तेज़ आंच पर भी नहीं सेकिएगा, ब्रेड ज़्यादा जले हुए नहीं होने चाहिए, बस हल्का सा इन पर कलर आना चाहिए। तो देखिए इस तरह से उठाकर जिस भी बर्तन में आप इनको सर्व करें, उसमें लगा दें। तो ये मैंने एक ट्रे ले ली है और ये देखिए भगोने में से मैं ब्रेड उठाकर साइड में इस ट्रे में लगा रही हूँ। हम ब्रेड को इस गाढ़े दूध में, कस्टर्ड वाले दूध में ऐड करेंगे और इसमें जब ये डूब कर अच्छे से भीग कर आएगा ना तो इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है और जब हम इसको ठंडा कर कर खाएंगे ना तो और भी ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करें। तो बिल्कुल नई रेसिपी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल, जैसे कि रेस्टोरेंट में बनाए जाते हैं। तो सबसे पहले बार मैंने ये रेसिपी ट्राई की थी तो हमारे घर ये हलवाई बनाने के लिए आए थे और उन्होंने बहुत ही कमाल के ये ब्रेड बनाए थे। ईद पर हमने ये भी ब्रेड बनवाए थे और ये सबको बहुत पसंद आए थे। ये बीस ब्रेड बनाकर तैयार किए हैं, नौ ब्रेड इस ट्रे में आ गए हैं और बाकी ये जो ब्रेड है वो दूसरी ट्रे में आ गए हैं। अब हम क्या करेंगे, जितना भी हमारा ये गाढ़ा दूध बचा है हम सारा इन ब्रेडों पर ऐड कर देंगे। अभी तो ये थोड़ा सा पतला लग रहा है, लेकिन जब हम इसको फ्रिज में रखकर खाएंगे ना तो ये एकदम ठीक हो जाएगा, एकदम rabri जैसा हो जाएगा, गाढ़ा गाढ़ा, और ये ब्रेड पे अच्छे से चिपक जाएगा। फिर इसके बाद में ये देखिए दोनों ट्रे पर मैं इस तरह से आपको ऐड करके दिखा रही हूँ। तो ये देखिए सारा दूध मैंने ऐड कर दिया है और इसके बाद में हम इसके ऊपर हम ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट। तो देखिए ड्राई फ्रूट में आपको जो भी पसंद हो आप ले सकते हैं। तो ड्राई फ्रूट में मैंने पिस्ता, काजू और बादाम बारीक बारीक कट कर लिए हैं। तो थोड़े थोड़े देखिए मैं इन पे सब पे ऐड कर दूंगी और इस पर आप चांदी का बर्फ़ भी लगा सकते हैं, क्योंकि वो चांदी का बर्फ़ भी ज़रूर लगाते हैं। तो ये देखिए ब्रेड हमारे हो चुके हैं तैयार। अब इसके बाद हमें क्या करना है, ब्रेड को हम फ्रिज में स्टोर करके रख देंगे। तकरीबन दो से तीन घंटे के लिए इसको ठंडा करने के लिए रख देंगे। ठंडा करने के बाद ही जो इसमें टेस्ट आता है, असल टेस्ट ठंडा करने के बाद में ही आता है। तो देखिए दो से तीन घंटे हो चुके हैं। अब हम ब्रेड को आप देख सकते हैं। तो देखिए जितना भी ये दूध था ब्रेड ने अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लिया है और ब्रेड हमारे बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार हुए हैं, एकदम बिल्कुल मलाई जैसे। एक ब्रेड मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। तो ये देख सकते हैं आप कितने सॉफ्ट, कितने जायकेदार ये ब्रेड बनकर तैयार हुए हैं। और इसको आप अपने मेहमानों के साथ सर्व करें। अचानक अगर आपके यहाँ कोई मेहमान आया तो आप ये इस तरह से dessert बना सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं हम एक और ऐसी मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।